गुड मॉनी शात्रों रामराजी इंडर कॉलेज नायरपूर पितंपूर अमबेटकर नगर की आनलाइन क्लासेज में आप सभी का सवगत है जैसा कि शैत्रों हम लोग जिधारियों के लक्षन का द्धन कर रहे थे तो जिधारियों के लक्षन के बारे में हमने आपको दो पॉइंट्स बताया थे जिधियों का लक्षन है चातों तीसरा हम पड़ते हैं हम मार थोड़ी से जर्चा किये थे इस क्रीशन की इस की संट तो यह जिवों का तीसरा प्रमुक लक्षन है इस की संट उत्सर्जन कि तो उस जर्जन के सिर्चच पहले जान लेते हैं अफसेश्ष पदार्थों का सरी से भाहनने की प्रकृया को इस स घर्जन किते हैं दितने भी जीव धारी हैं जैसा जीव जगत नहीं मत आयब ऑनने सब 2 था कि कई लक्षण पाए जाते हैं किसी पदार्थ को जीवित होने के लिए कई लक्षण की आसकता होती है जिस भी पदार्थ में इसारी लक्षण पाए जाएंगे वो जीवित होगा तो इसमें उस्वर्जन का अर्थ परिभास आपने बता ही दिया अब इसमें होता क्या है जितने भी जिवधारी जब वो भिविन पकार के कारी करेंगे तो उन कारी ओं के लिए जो और्जा होती है वह और्जा जटिल से सरल, सरल से जटिल में बनता है तो बनने की प्रक्रिया में कुछ ऐसे पदार्थों का निर्मार होता है जो उनके सरीर के लिए आवस्यक नहीं होता है तो ऐसे पदार्थों का सरीर से बाहर निकालना अतियंत आवस्यक होता है क्योंकि जियोधारियों के सरीर के अंदर अगर अपसिष्पधार्थ 31 होने लगते हैं तो सभी प्वाजन मनाना सो करते हैं तो प्वाजन मनाने के कारण से उसल, जिवधारी या मनुस पौदे जो भी होगा उसकी मिर्तु निश्चित है जिसलिए उस्सरजन की प्रक्रिया एक बहुत ही आवसे प्रक्रिया है और यह सभी जिवधारियों में पाए जाता है कि यह दू साल खंड हो गया लग्षान याद करते चलिएगा बहुत इंपर्टन चीज है जर्राली हम लोग बोलते हैं कि हम लोग भाय लुज़री की स्टुडेंट्स है हम पड़ते हैं तो बायो पड़ते हैं तो सब से पहले बायो होता क्या इसके बारे में जानना आवस सब तो जैसा जो भी हमने दो तीने से बता रहा है कि वहले इक गवर दो डो लक्षन बता रहे हैं तो उन दोनों को पढ़ते चलिए याद रखिए और लोगों को बताते भी चलिए को पुछता है जीव किसे कहते हैं तिन लक्षनों के आधार पर जीव का जिश्टिफिकेसं एक चैत्रों आज के वीडियों में हमने और कुछ चीजें है दो तीन दो पिजह और है इसको देख के पड़ लिजाएगा यहाँ बनसपत विग्यान के जनक को बनसपत विग्यान के इस उत्पत कि सब्सक्राइए और क्या कहते हैं जिवधारियों का संब्द जिस विग्यान से होता हो तो उसे किसे वोसे क्या कहते हैं यह तमाम चीजें हमने आज पर दिया हुआ है इन चीजों के सामान ने जानकारी है और साथ साथ यहां पर हमने एक और चोटा सा चार्ट भी दिया हुआ है इसको आप रट लेजिएगा यह हमेशा काम देता है हम बीविन प्रकार की चीजों को दो देखते हैं उनका धिन करते हैं इन सब वातों की यहां पर थोड़ी थोड़ी चर्चा की गए एक लाइन का एक पेज का है इसको जरूर नोट्स मना लीजेगा यह बहुत इंपोर्टन है कंपेटिशन के देश कौर से ठीक है और जो चीजे नहीं समझ में आगे वो हम से पूछ देगा हम और कभी आपको इसलिए नहीं दे रहे हैं क्योंकि अभी आप जुड़ें और समझें बातों को जब समझेंगे आपका पढ़ने में इंटेस्ट आएगा तब हम और को दे देगे तैने क्लासिज में